हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल Hindi Hub पर। तो कैसे हैं आप सभी? मैं उम्मीद करती हूँ सारे बच्चे ठीक होंगे और अपनी अपनी पढ़ाई कर रहे होंगे। तो बच्चों, आज की ये जो क्लास होगी, ये क्लास आपकी UP BOARD कक्षा 10वीं का एक कविता पढ़ी जाएगी। इस कविता का शीर्षक है पुष्‍प की अभिलाषा और इस कविता के कवि हैं माखनलाल चतुर्वेदी। तो याद रखना कि सबसे पहले हम कविता की संदर्भ देखेंगे, कविता का प्रसंग देखेंगे, उसके बाद कविता की व्याख्या देखेंगे। वैसे ही आपको अपनी परीक्षाओं में लिखना है संदर्भ, प्रसंग, व्याख्या और उसके बाद कविता का काव्य का सौंदर्य लिखना भी बहुत ज़रूरी है, ठीक है। चलिए, तो वीडियो को, क्लास को बहुत ध्यान से देखना, शुरू से लेकर अंत तक पूरा देखना। तो जल्दी से इस चैनल को सब्सक्राइब कर दो, वीडियो को शेयर कर दो, लाइक कर दो और कमेंट बॉक्स में मुझे बताओ कि आपको Hindi Vyakaran में कौन-कौन से टॉपिक पढ़ने हैं, ठीक है। चलिए ध्यान दीजिए, हमारी आज की कविता है पुष्‍प की अभिलाषा और कविता का शीर्षक है पुष्‍प की अभिलाषा और लेखक कौन है? श्री माखनलाल चतुर्वेदी जी, ठीक है। याद रखना, जब भी आप कोई कविता पढ़ रहे हैं या कोई कहानी पढ़ रहे हैं तो आपको उसके कवि के यानी लेखक के बारे में जानना जरूरी होता है। तो आपको क्या करना है, सबसे पहले तो माखनलाल चतुर्वेदी जी का पूरा जीवन परिचय पढ़ना है, ठीक है। आज की क्लास में मैं सिर्फ आपको कविता की व्याख्या बताऊंगी, आपको अपनी पुस्तक से माखनलाल चतुर्वेदी का जीवन परिचय जरूर पढ़ना है, ठीक है। चलिए ध्यान दीजिए, कविता का शीर्षक है पुष्‍प की अभिलाषा। अभिलाषा का मतलब होता है इच्छा। तो लेखक जो हैं माखनलाल चतुर्वेदी, इन्होंने इस कविता के माध्यम से हमें एक पुष्प, पुष्प यानी फूल, तो एक फूल की इच्छा के बारे में बताया है कि फूल क्या चाहता है, ठीक है। चलिए, छोटी सी कविता है लेकिन बहुत ही महत्वपूर्ण कविता है, इंपॉर्टेंट है। आपकी परीक्षाओं में कई बार इससे प्रश्न पूछे गए हैं और हमेशा ही आपको इसकी संदर्भ प्रसंग सहित व्याख्या करनी है, ठीक है। और लास्ट में क्या लिखना है, इसका काव्यगत सौंदर्य जरूर लिखना है, तभी आपको पूरे नंबर मिलेंगे, ठीक है। चलिए, तो ध्यान से सुनना, पहले मैं कविता पढ़ूंगी फिर एक एक शब्द का अर्थ बताऊंगी, ठीक है। कवि कहते हैं कि एक पुष्प, पुष्प की इच्छा है, वो कहता है कि चाह नहीं मैं सुरबाला के गहनों में गूंथा जाऊं, चाह नहीं मैं सुरबाला के गहनों में गूंथा जाऊं, चाह नहीं प्रेमी माला में बिन प्यारी को ललचाऊं, चाह नहीं सम्राटों के सब पर हे हरि डाला जाऊं, चाह नहीं देवों के सिर पर चढ़े भाग्य पर इठलाऊं, ठीक है। अब आप ये जो कविता पढ़ेंगे, इस कविता में आपको वीर रस देखने को मिलेगा, ठीक है। और इस कविता की भाषा होगी शुद्ध साहित्यिक खड़ी बोली का प्रयोग किया है। आप देख रहे होंगे ना तो इसमें ब्रज भाषा का प्रयोग किया है ना अवधी भाषा। इस कविता में कवि माखनलाल चतुर्वेदी ने एक पुष्प की इच्छाओं के बारे में हमें बताया है। कविता की भाषा है शुद्ध साहित्यिक खड़ी बोली, ठीक है। चलिए ध्यान दीजिए, अब एक पुष्प कहता है कि चाह नहीं मैं सुरबाला के गहनों में, सुर मतलब होता है देवता, तो बाला, सुरबाला अर्थात देवी।
तो एक जो पुष्प है, पुष्प यानी फूल, तो एक फूल कहता है कि मेरी चाहत नहीं है, कि मेरी ये इच्छा नहीं है कि मैं किसी देवी के गहनों में गूंथा जाऊं, मतलब कि मैं ये नहीं चाहता कि मुझे पेड़ से तोड़कर देवियों के गहने बनाए जाएं मेरी, मेरी, मेरा प्रयोग करके, ठीक है। चाह नहीं प्रेमी माला में बिन प्यारी को ललचाऊं, और ना ही मेरी ये इच्छा है कि मैं किसी प्रेमी की माला में बनकर किसी भी बिंद प्यारी मतलब उसमें गुथ कर प्यारी को ललचाऊं, अर्थात मैं, मेरी ये भी इच्छा नहीं है कि मैं किसी प्रेमी माला में गुथा जाऊं और प्रेमी के प्रेमिका को मैं ललचाऊं। लेखक कहते हैं कि एक जो पुष्प है, पुष्प कहता है कि मेरी ये इच्छा नहीं है कि मुझे तोड़कर किसी देवी के गहनों में गूंथा जाए, और ना ही मेरी ये इच्छा है कि मुझे किसी प्रेमी माला में गूंथ कर बनाया जाए, मेरे द्वारा एक पुष्प का, एक पुष्प माला का निर्माण किया जाए, और साथ ही साथ चाह नहीं सम्राटों के सब पर हे हरि डाला जाऊं। सब, शव मतलब होता है उनकी जो मृत्यु के बाद जो लाश होती है उसे हम शव कहते हैं। तो लेखक कह रहे हैं कि पुष्प कहता है कि मेरी ये भी चाह नहीं कि मैं बड़े-बड़े सम्राटों के शव पर पुष्प के रूप में अर्पित किया जाऊं। चाह नहीं देवों के सिर पर चढ़े भाग्य पर इठलाऊं। इठलाना मतलब होता है घमंड करना, इठलाना मतलब घमंड करना। तो लेखक कहते हैं, एक पुष्प कहता है कि मेरी ये भी इच्छा नहीं है कि मैं देवी देवताओं के सिर पर चढ़ाया जाऊं और मैं उस कारण अपने भाग्य पर घमंड करूं, अपने भाग्य पर इतराऊं, ठीक है। लेखक क्या कह रहे हैं, एक पुष्प है, एक पुष्प की इच्छा है कि वो कहता है कि मेरी ये इच्छा नहीं है, मेरी ये अभिलाषा नहीं है कि मैं कभी भी देवी देवताओं के गहनों में गूंथा जाऊं, और ना ही मेरी ये इच्छा है कि मैं कभी प्रेमी प्रेमिकाओं की माला में गूंथ कर उनकी प्रेमी की प्रेमिका को ललचाऊं। साथ ही साथ ना ही मेरी ये इच्छा है कि मैं किसी बड़े बड़े राजा महाराजा सम्राटों के शव पर डाला जाऊं। हे हरि, हरि मतलब होता है भगवान, ईश्वर। ले तो वो क्या कह रहा है, हे ईश्वर, ना ही मेरी ये इच्छा है कि मैं बड़े बड़े राजा महाराजाओं के शव पर डाला जाऊं, और ना ही मेरी ये इच्छा है कि मैं कभी भी किसी भगवान के देवता के सिर पर चढ़ाया जाऊं और मैं अपने इस भाग्य पर इतराऊं, क्या हो धन्य भाग्य मेरा कि मुझे देवी देवताओं के सिर पर चढ़ाया जा रहा। ठीक है, आगे पुष्प कहता है, मुझे तोड़ लेना वनमाली, उस पथ पर तुम देना फेंक, मातृभूमि पर शीश चढ़ाने जिस पर जावें वीर अनेक। अब यहाँ पर बताया गया है वो पुष्प है, वो कहता है कि मुझे तोड़ लेना वनमाली, वनमाली अर्थात जो वन की देखभाल करता है उसे हम माली कहते हैं। तो लेखक कह रहे हैं अब जो पुष्प है वो विनती करता है, निवेदन करता है कि हे वनमाली, हे वन की रक्षा करने वाले, देखभाल करने वाले माली, मुझे तुम तोड़ लेना और उस पथ पर तुम देना फेंक। उस पथ मतलब होता है रास्ता, और तुम मुझे उस रास्ते पर फेंक देना जहां पर मातृभूमि पर शीश चढ़ाने जिस पर जावे वीर अनेक। मातृभूमि की रक्षा के लिए अपना शीश चढ़ाने के लिए जिस रास्ते से होकर अनेक वीर गुजरते हैं, तो मुझे उस मार्ग पर तोड़कर फेंक देना। अर्थात यहाँ पर लेखक बता रहे हैं कि जो पुष्प है, पुष्प की अभिलाषा है, पुष्प की इच्छा है, वो कहता है कि ना तो मेरी ये इच्छा है कि मैं किसी देवी के कि किसी देवी के गहनों में गूंथा जाऊं, और ना ही मेरी ये इच्छा है कि मैं कभी किसी प्रेमी माला में गूंथा जाऊं और प्रेमी प्रेमिकाओं को ललचाऊं। ना ही मेरी ये इच्छा है कि मैं बड़े-बड़े राजा और सम्रा-, राजा महाराजा सम्राटों के सब पर फेंका जाऊं। अर्थात हे हरि, मतलब हे ईश्वर, मेरी ये इच्छा बिल्कुल भी नहीं है कि मैं किसी देवी देवताओं की, मैं किसी मंदिर पर देवी देवताओं के सिर पर चढ़ाया जाऊं और मैं अपने भाग्य पर इतराऊं, अपने भाग्य पर घमंड करूं। फिर वो अंत में कहता है कि मुझे, अब वो निवेदन करता है कि हे वन माली, वन के देखभाल करने वाले माली, मुझे तुम तोड़ लेना और मुझे तुम उस रास्ते पर फेंक देना जिस रास्ते पर मातृभूमि की रक्षा करने के लिए, मातृभूमि पर अपना शीश, अपना सर्वस्व न्यौछावर करने के लिए जिस रास्ते से वीर होकर, वीर सैनिक होकर गुजरते हैं, तो मुझे उस रास्ते पर, पर फेंक देना। ठीक है, तो ये थे हमारी इस कविता की व्याख्या। चलिए अब हम इस कविता का संदर्भ देखते हैं। संदर्भ बहुत ध्यान से देखना। संदर्भ क्या होगा? प्रस्तुत कविता हमारी पाठ्य पुस्तक हिंदी के काव्यखंड में संकलित और makhanlal chaturvedi द्वारा रचित पुष्‍प की अभिलाषा शीर्षक कविता से अवतरित है। अवतरित है मतलब ली गई है। यह कविता चतुर्वेदी जी के युग चरण नामक काव्य संग्रह से संग्रहित है। ठीक है, ऐसा जो इससे प्रश्न पूछा जा सकता है, ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन, कि पुष्‍प की अभिलाषा किस काव्य संग्रह से ली गई है। तो ये कहाँ से ली गई है? युग चरण नामक काव्य संग्रह से ली गई है। ये ध्या-, ध्यान रखना, संदर्भ में क्या बताना होता है कि जो कविता है कहाँ से ली गई है और कविता के कवि कौन है। तो ये कविता पुष्‍प की अभिलाषा नामक शीर्षक से ली गई है। कविता के कवि हैं makhanlal chaturvedi और ये उनके काव्य संग्रह युग चरण नामक काव्य संग्रह से ली गई है। ठीक है, चलिए अब हम बात करते हैं प्रसंग। प्रसंग में हम जानेंगे इस कविता में कवि ने किन-किन बातों का वर्णन किया हुआ है। ठीक है, तो इस कविता में कवि ने पुष्प के माध्यम से देश पर बलिदान होने की प्रेरणा दी है। अंत में देखा होगा कि पुष्प क्या विनती करता है कि हे वनमाली, मुझे तोड़कर उस रास्ते पर फेंक देना जिस रास्ते से वीर सैनिक गुजरते हैं और जो कि अपनी मातृभूमि की रक्षा के लिए अपना सर्वस्व न्यौछावर करना चाहते हैं। ठीक है, तो इसमें बताया गया है कि जो पुष्प है, पुष्प भी अपने देश के लिए बलिदान होना चाहता, वो ये नहीं चाहता कि उसे उससे कोई फूल मालाएं बनाई जाए, उससे देवी देवताओं के गहने बनाए जाए, या उसे किसी राजा महाराजा के शव पर चढ़ाया जाए, या फिर उसे देवी देवताओं के सिर पर चढ़ाया जाए जिससे उसको घमंड हो। बल्कि वो क्या चाहता है, वो चाहता है कि उसे भी एक ऐसे रास्ते पर फेंका जाए, एक ऐसे, उसे तोड़कर एक ऐसे रास्ते पर फेंका जाए जिस रास्ते पर वीर सैनिक होकर गुजरते हैं जो कि अपनी मातृभूमि के लिए अपना सर्वस्व न्यौछावर करना चाहते हैं। तो यहाँ पर हमने देखा है कि किस प्रकार से एक पुष्प भी मातृभूमि के लिए बलिदान होने की मातृभूमि के लिए बलिदान होने की अभिलाषा रखता है। क्या शीर्षक है? पुष्‍प की अभिलाषा, यानी एक पुष्प की ये इच्छा है। ठीक है, क्लियर है। चलिए अब हम देखते हैं इस कविता का काव्यगत सौंदर्य। तो इस कविता में कवि ने फूल के माध्यम से अपने देश प्रेम की भावना को व्यक्त किया है। अब कवि कौन है? makhanlal chaturvedi। तो makhanlal chaturvedi की जो कविताएं होती हैं उन कविताओं में अधिकांशतः हमें देश प्रेम की भावना देखने को मिलती है। तो इस कविता में कवि ने एक पुष्प के माध्यम से अपने देश प्रेम की भावना को व्यक्त किया है। ठीक है, कवि किसी राजनेता की भांति सम्मान प्राप्ति की अपेक्षा देश की रक्षा निस्वार्थ प्राण उत्सर्ग करने में गौरव मनाता है। प्राण उत्सर्ग, उत्सर्ग मतलब कि अपने प्राण न्यौछावर करना। लेखक कह रहे हैं कि जो कवि है वो चाहता है कि वो अपने देश के लिए अपना सब कुछ त्याग दे। ठीक है, भाषा इसकी सरल खड़ी बोली, शैली है प्रतीकात्मक, आत्मपरक तथा भावनात्मक शैली का प्रयोग किया गया है। और रस कौन सा है इस कविता में? वीर रस। वीर रस का स्थायी भाव होता है उत्साह। जिस कविता को पढ़कर हमारे मन में उत्साह नामक स्थायी भाव जागृत होता है वहां वीर रस होता है। ठीक है, गुण है ओज गुण, शब्द शक्ति अमिधा एवं लक्षणा, जहां पर बातों को सीधा सीधा कहा जाता है। शब्द शक्ति तीन तरह की होती है, अमिधा, लक्षणा एवं व्यंजना। ठीक है, यहाँ पर अमिधा एवं लक्षणा शब्द शक्ति का प्रयोग किया गया है। अलंकार में पूरी जगह अनुप्रास और पुनरुक्ति प्रकाश अलंकार है। छंद है तुकांत मुक्तक छंद। ये है इस कविता का काव्यगत सौंदर्य। अब जब भी आपकी क-, परीक्षाओं में किसी भी कविता की व्याख्या करने आए तो आपको संदर्भ प्रसंग सहित व्याख्या करनी है, अंत में उसका काव्यगत सौंदर्य लिखना। ठीक है, चलिए तो आज की ये कविता हमने पढ़ी। कविता का शीर्षक था हमारा पुष्‍प की अभिलाषा, जिसमें हमने एक पुष्प की इच्छाओं के बारे में जाना और इसके कवि कौन थे? makhanlal chaturvedi। चलिए, तो मुझे उम्मीद है कि ये कविता आपको समझ में आई होगी। मिलते हैं हम हमारी अगली कक्षा में, तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए। Bye bye, take care.